हेलो दोस्तों, मैं doctor Sunil Kothiwala, consultant dermatologist from Jaipur, और ये फंगल सीरीज का हमारा लास्ट वीडियो है, पांचवा वीडियो, जिसमें हमने antifungal creams के बारे में एक बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको दी है। हम इससे पहले हमारे फंगल सीरीज के पार्ट टू में अलग से वीडियो में ये बता चुके हैं कि किस तरह की क्रीम्स फंगल को नुकसान करती है और आपको घर पर इस तरह की क्रीम्स नहीं लगानी चाहिए। अपने किसी भी फ्रेंड्स, रिलेटिव और उनके केमिस्ट के रिकमेंडेशन पर वो सब क्रीम्स यूज नहीं करनी है। तो फिर क्वेश्चन आता है कि हम घर पर क्या लगा सकते हैं। तो जब तक आप डर्मेटोलॉजिस्ट के पास नहीं पहुंचते हैं और आपको लगता है कि रिंगवर्म है या दाद है, तो जो इस वीडियो में हम आपको ट्यूब्स बताने वाले हैं, क्रीम्स बताने वाले हैं, वो आप यूज कर सकते हैं। उनको इस वीडियो में हम ये भी बताएंगे कि उनको कैसे यूज करना है, क्या हम उनको किसी कॉम्बिनेशन में यूज कर सकते हैं, कब बंद करना चाहिए, इन सब क्वेश्चंस का आंसर इस वीडियो में आपको मिलेगा। हम रिंगवर्म में घर पर antifungal creams का यूज कर सकते हैं जो अलग अलग नाम से मिलती है, और इनकी एक पहचान होती है कि ये सिंगल इंग्रेडिएंट के रूप में आती हैं, केवल एक ही दवाई होती है उसके अंदर, तो कॉम्बिनेशन में नहीं आती हैं। इसके लिए हमें किसी prescription की ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत नहीं होती है, और इनको घर पर यूज करने से शरीर को या फंगस को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होता है। इसमें किस किस टाइप की होती हैं ये आप चाहें तो आने वाले इस पार्ट का आप अपने मोबाइल में स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं या फिर नाम नोट करके रख सकते हैं antifungal creams के। हमने इसको समझने के लिए इसके काम करने के तरीके के आधार पर तीन भागों में divide किया है। एक होता है जिसमें वो फंगस की ग्रोथ को स्टॉप करती है, तो उसके अंदर आती हैं Clotrimazole, Ketoconazole और Miconazole. एक होती हैं जो फंगस को किल करने का काम करती हैं, उसके अंदर क्रीम्स आती हैं अपनी Terbinafine क्रीम या Bifonazole. एक होता है तीसरा कैटेगरी जिसमें दोनों एक्शन होते हैं, वो फंगस की ग्रोथ को रोकने का भी काम करते हैं प्लस उसको किल करने का भी काम करते हैं। तो उसके अंदर Sertaconazole, luliconazole, eberconazole या फिर ciclopirox या फिर amorolfine, इस तरह की क्रीम्स आती हैं। तो इनमें से कोई भी ट्यूब जो आपको मिल रही है आसानी से मेडिकल पे, और अगर आपको लग रहा है कि आपको जो स्किन में रैश हुई है वो रिंगवर्म जैसी दिख रही है, तो आप उसको बिना सोचे, बहुत ज़्यादा परेशान हुए, बिना परेशान हुए आप उसको यूज कर सकते हैं। क्योंकि लगाने वाली क्रीम्स में जनरली कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, वो ना दाद को ना अगर स्किन को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं करती है। antifungal creams को कैसे यूज करना है, तो इसमें से जो स्टैटिक वाले ग्रुप में थी Clotrimazole, Miconazole और Ketoconazole, उनको आप दिन में दो बार लगा सकते हैं। और जो साइडल ग्रुप में है या दोनों तरह की एक्टिविटी रखती हैं उनको आप दिन में एक बार या दो बार लगा सकते हैं। मतलब ज़्यादातर कई बार वो एक बार भी सफिशिएंट होती है। कितनी लगानी होती है? बहुत कम कम लगाना होता है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा लगाने पर वो बहुत ज़्यादा काम करेगी।
और जो आपका फंगस का निशान है, जो रिंगवर्म है, उसके दो सेंटीमीटर बाहर तक आपको एरिया कवर करना होता है। और जब जनरली इसमें तीन से चार हफ्ते का समय लगता है और सही होने के बाद भी दो से तीन हफ्ता एक्स्ट्रा लगानी होती है ताकि दोबारा जल्दी से ना हो। हालांकि क्रीम से आजकल जो सिनेरियो है fungal infection का, उसमें क्रीम से दोबारा होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, लेकिन जब तक आप डर्मेटोलॉजिस्ट के पास नहीं पहुंच रहे हैं तो इस तरह की क्रीम्स यूज कर सकते हैं, उससे आपके फंगस की डिजीज़ में आपको हेल्प ही मिलेगी। इसमें साइड इफ़ेक्ट्स में बहुत ज़्यादा कुछ दिक्कत आती नहीं है। कभी कभार अगर आ, कोई स्किन जैसी है, थोड़ा सा अगर वो इरिटेटेड है तो वहाँ पर आपको बर्निंग सेंसेशन या इचिंग हो सकती है, तो उस केस में आप जो टाइप है फंगल क्रीम का वो चेंज कर सकते हैं। यही क्रीम्स कुछ कुछ इनमें से लोशन फॉर्म में अवेलेबल है, तो अगर आपको हेरी एरियाज में यूज करना है तो वहाँ आप लोशन फॉर्म भी यूज कर सकते हैं। कुछ दवाइयाँ इनमें से स्प्रे फॉर्म में भी अवेलेबल है। और लास्ट में कुछ फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, क्या फंगस की क्रीम को किसी और क्रीम के साथ में काम में लिया जा सकता है? तो बिल्कुल भी नहीं। आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर मिक्स करना चाहते हैं तो किसी मॉइस्चराइजर के साथ मिक्स कर सकते हैं, लेकिन स्टीरॉयड क्रीम्स के साथ या फिर इरिटेंट केमिकल वाली जो दवाइयाँ हैं, जो हमने फंगल सीरीज के पार्ट टू में एक्सप्लेन किया है जिन चीज़ों के बारे में, उन दवाइयों के साथ कभी भी नहीं लगाना। वो उसकी मेहनत को ख़राब करने वाला या उसके रिजल्ट को वेस्ट करने वाला काम है। अगर फंगल का antifungal cream इस दिशा में काम कर रही है तो वो उस दिशा में काम कर रही है। तो ये बिल्कुल भी कॉम्बिनेशन क्रीम्स बिल्कुल भी काम में नहीं लेनी है। क्या प्रेगनेंसी में और इनमें क्रीम में भी ध्यान रखना चाहिए? तो हाँ, प्रेगनेंसी के लिए आपको डॉक्टर से पूछकर ही सिलेक्ट करनी है कि कौन सी क्रीम सेफ है, क्योंकि प्रेगनेंसी में खाने वाली दवाइयाँ हम जनरली प्रिस्क्राइब नहीं करते हैं। तो सारी जो फंगस को कंट्रोल रखने की जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है वो सारी लगाने वाली क्रीम्स पर आ जाती है। तो वो डॉक्टर से पूछ कर ही कॉम्बिनेशन जो भी एक दे रहे हैं या दो दे रहे हैं वो डॉक्टर से पूछ कर ही सिलेक्ट करवाएं। बच्चों में बच्चों में भी कई तरह की क्रीम्स हैं, इनमें से जो बच्चों में सेफ है यूज की जा सकती है बिना किसी प्रॉब्लम के। अमाउंट का आप अपने डिजीज़ के हिसाब से, अपने फंगल के निशान के साइज के हिसाब से यूज करें। बहुत ज़्यादा अमाउंट में लगाने से ऐसा नहीं है कि वो बहुत ज़्यादा काम करेगी। अगर आप दो बार नहीं लगा पाते हैं बिजी शेड्यूल की वजह से तो एटलीस्ट एक बार ज़रूर लगाएं। वहाँ की स्किन को साफ सूखा करके और उसके बाद ही इस क्रीम एंटीफंगल क्रीम्स को यूज करें। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो के साथ ही जो फंगल के बारे में हमने आपको इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है पूरी इस पांच वीडियो की सीरीज में, वो आपको इस बीमारी को समझने में हेल्प करेगी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन उपयोगी लगी हैं, अच्छी लगी हैं, तो इसको दूसरों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आने वाले समय में हम स्किन की और दूसरी प्रॉब्लम्स के बारे में, ट्रीटमेंट के बारे में और उनसे बचाव के तरीकों के बारे में बात करेंगे। Thank you very much.